तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में भी हम लोग Urdu Grammar का एक बेसिक सा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आप टेंथ क्लास की तैयारी कर रहे हो या फिर ट्वेल्थ क्लास की या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब चाहे सब्जेक्टिव में पूछे या फिर ऑब्जेक्टिव में पूछे, लेकिन इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में देखने को मिलता है और हर साल पूछा जाता है। ठीक, इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए इस टॉपिक को मैं पढ़ाने जा रही हूँ।
क्या आपको पता है कि इस चैनल पर लगभग सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है, तो क्यों ना इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
क्या नाम है इस टॉपिक का? jins. अब आप लोग इसको पहनने वाला jins नहीं समझिएगा, ये उर्दू का jins है जिसको हिंदी में कहते हैं लिंग। लिंग पढ़े ना हिंदी में, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। उसी तरह इंग्लिश में भी आप लोग पढ़े होंगे जेंडर। जेंडर दो प्रकार का इंग्लिश में पढ़े होंगे, एक आ, मेल और एक फीमेल, मस्क्यूलिन और फेमिनिन। ठीक, तो उसी तरह उर्दू में jins होता है। jins का मतलब लिंग यानी कि जेंडर, और jins भी उर्दू में दो प्रकार का होता है, एक होता है mujakkar और एक होता है muwannas. mujakkar जिसको हिंदी में कहा जाता है पुल्लिंग और इंग्लिश में आप कह सकते हैं मेल। ठीक, यानी कि वैसे शब्द, वैसा नाम जिससे किसी पुरुष जाति का होना पता चले, किसी मेल का होना पता चले, उसे कहते हैं mujakkar. एग्जाम्पल में है दादा हो गया, शहज़ादा हो गया, राजा हो गया, ये सब क्या है, इससे मालूम क्या चल रहा है, इस तरह के नाम से हमें क्या पता चल रहा है कि ये लोग क्या होंगे, पुरुष होंगे, मेल होंगे। शहज़ादा एक पुरुष होगा, राजा भी एक पुरुष होगा, दादा भी पुरुष होंगे। ठीक है, तो वैसे नाम जिससे किसी पुरुष जाति का होना पता चले, मेल का होना पता चले, उसे क्या कहते हैं, mujakkar कहते हैं। याद रखिएगा, पुरुष जाति का। ठीक, अब बात आती है muwannas की। तो muwannas को हिंदी में कहा जाता है स्त्रीलिंग और आप लोग इंग्लिश में बोल सकते हैं फीमेल, यानी कि वैसा नाम, वैसे शब्द जिससे किसी स्त्री जाति का होना पता चले, किसी औरत का होना पता चले, उसे कहते हैं हम लोग muwannas. जैसे कि शहज़ादी, राजकुमारी, रानी, दादी, इस तरह के नाम से आप लोग को क्या पता चल रहा है कि ये कोई स्त्री होंगी, औरत होंगी। शहज़ादी कोई स्त्री होगी, ठीक, औरत होगी। उसके बाद से राजकुमारी कोई औरत होगी, दादी भी औरत ही होंगी। ठीक है, तो वैसे नाम जिससे किसी स्त्री जाति का होना पता चले, औरत का होना पता चले, उसे क्या कहते हैं, muwannas कहते हैं। ठीक, यहाँ तक तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब आप लोग कहेंगे कि ठीक है, हमें तो यहाँ तक समझ में आ गया, लेकिन हमें कोई ऐसा ट्रिक बता दीजिए जिससे हमें मालूम चल जाए कि कोई भी शब्द mujakkar है कि muwannas है। मान लीजिए अगर मैं आप लोग को बोल दी कि बताइए किताब क्या है, mujakkar है कि muwannas है। ठीक है, किताब पढ़ना चाहिए कि किताब पढ़नी चाहिए, क्या होता है। कलम क्या है, mujakkar है कि muwannas है। ये मेरी कलम है कि ये मेरा कलम है। ठीक, अगर ये मेरा कलम है तो mujakkar हो जाएगा, अगर बोला जाए कि ये मेरी कलम है तो muwannas हो जाएगा। ठीक है, घबराहट क्या है, mujakkar है कि muwannas है, या फिर मेहनत क्या है, mujakkar है कि muwannas है। तो किसी भी शब्द को हम लोग कैसा कैसे पता करें कि वो mujakkar है कि muwannas है, यही आप लोग के पास डाउट है ना। तो इसके लिए भी मैं ट्रिक लेकर आ गई हूँ, बहुत ही शानदार ट्रिक है जिसका यूज़ आप लोग कर सकते हैं और किसी भी शब्द को, किसी भी लफ्ज़ को परख परख सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि वो जो शब्द है वो mujakkar है कि muwannas है। ठीक, चलिए मैं आप लोगों को अब वो ट्रिक बताती हूँ। देखिए, अगर किसी भी शब्द को अगर मालूम करना है कि वो mujakkar है कि muwannas, तो ये वाला ट्रिक फॉलो कीजिएगा। अगर वो mujakkar होगा, कोई भी शब्द अगर mujakkar होगा यानी कि पुल्लिंग होगा, तो उस शब्द के लास्ट में अलिफ रहेगा। जैसे कि दरिया, दरिया में लास्ट में क्या है? अलिफ है, तो दरिया को आप क्या बोलेंगे? mujakkar, क्योंकि लास्ट में अलिफ है। जिस भी शब्द, किसी भी किसी भी लफ्ज़ के अगर लास्ट में अलिफ रहेगा तो उसको आप लोग क्या बोलेंगे? mujakkar. ठीक, लेकिन हाँ, कोई कोई ऐसे भी शब्द होते हैं जिसके लास्ट में जो है ना अलिफ रहता है, लेकिन वो mujakkar ना होकर muwannas होते हैं। तो यहाँ पर ये आप लोग का ट्रिक जो है ना, ये वाला ट्रिक ये फेल हो जाता है। मतलब आप बोल सकते हैं ये जो ट्रिक है ना, ये 95% कारगर है, ठीक है, और 5% ये जो है ना ट्रिक फेल हो जाता है। कहीं कहीं कोई कोई ऐसा शब्द होता है जिसके लास्ट में अलिफ रहता है, लेकिन फिर भी वो mujakkar ना होकर muwannas कहलाता है। जैसे कि देखिए इब्तदा, इब्तदा में लास्ट में क्या है? अलिफ है, तो ये mujakkar होना चाहिए ना, लेकिन नहीं, इब्तदा क्या है? एक muwannas है। दुनिया, दुनिया में लास्ट में अलिफ है, तो दुनिया mujakkar होना चाहिए, लेकिन दुनिया क्या है? muwannas है। ठीक है, तो वही बोल रही हूँ कि ये जो ट्रिक है ये पाँच परसेंट कहीं कहीं कुछ लफ्ज़ों में जो है ना, कुछ शब्दों में फ़ेल कर जाता है, लेकिन हाँ पंचानवे प्रतिशत तो काम करता है ना ये ट्रिक। तो इस ट्रिक का यूज़ कीजिए आप लोग। देखिए ये तो मालूम चल गया कि जिस शब्द के लास्ट में अलिफ रहेगा उसको क्या बोल देंगे? muwannas, सॉरी mujakkar बोल देंगे। आगे है दान, अगर किसी भी शब्द के लास्ट में दान है, जैसे कि कलमदान, खानदान, तो ये सब क्या कहलाएगा? mujakkar कहलाएगा। किसी भी शब्द के लास्ट में बान है, जैसे कि निगाहबान, ठीक है, तो उसको क्या बोल देंगे? mujakkar बोल देंगे। उसके बाद से लास्ट में अगर मान है, मेहमान, तो फिर भी उसको क्या बोलेंगे? mujakkar ही बोलेंगे। ताब है लास्ट में, क्या? ताब, जैसे कि आफताब, आफताब में लास्ट में क्या है? ताब, तो इस तरह के भी शब्दों को आप लोग क्या करेंगे? mujakkar कह देंगे। ठीक है, वाह है लास्ट में, जैसे कि धुआं, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, तो जिसके लास्ट में, जिस शब्द के लास्ट में वाह हो उसे क्या कहते हैं? उसे mujakkar आप बोल देंगे, है ना। उसके बाद से लास्ट में अगर सार हो, मिलनसार, ठीक है, तो उसको भी आप mujakkar कहेंगे। लास्ट में ज़ार हो, जैसे कि बाज़ार, तो भी mujakkar. लास्ट में वाव हो, उल्लू, बच्चों, ये सब क्या हो जाएगा? mujakkar हो जाएगा। लास्ट में अगर पा है, ठीक है, बुढ़ापा, तो उसको क्या बोल देंगे? mujakkar. और पन है, जैसे कि बचपन, तो उसको भी आप mujakkar ही बोलेंगे। ठीक, तो ये ट्रिक थी। और देखिए आगे भी है, सितारों, कोई भी सितारों या फिर कोई भी महीनों या फिर कोई भी शहरों या फिर किसी भी दरियाओं के नाम को हम लोग क्या बोल देंगे? mujakkar बोल देंगे। जैसे कि चांद, चांद क्या है? mujakkar है। उसके बाद से समुंदर, ये क्या है? समुंदर भी mujakkar, क्योंकि अभी मैं बताई ना, सितारों, महीनों, शहरों, दरियाओं के नाम को क्या बोल देंगे? mujakkar. इसी तरह है महीनों के नाम, जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये पूरा महीना का नाम क्या कहलाएगा? mujakkar कहलाएगा। शहर का नाम, शहरों के नाम को भी mujakkar कहते हैं, जैसे कि पटना शहर, कोलकाता शहर। लेकिन अगर बात की जाए, एक मिनट यहाँ पर मैं लिखी होंगी, दिल्ली जो शहर है ना ये mujakkar ना है, ठीक है, याद रखिएगा दिल्ली शहर जो है ना वो muwannas है, भले ये शहर का नाम है, मैं आप लोग को क्या बताई, कहीं कहीं ये ट्रिक जो है ना फेल कर जाता है। तो यहाँ पर भी देखिए फेल कर गया ये ट्रिक। शहरों के नाम को क्या कहते हैं, mujakkar, लेकिन दिल्ली भी तो एक शहर है ना, लेकिन फिर भी ये mujakkar ना होकर muwannas है, ठीक है। और आगे भी मैं लिख दी हूँ ताब, अगर मैं आप लोग को अभी बताई ना लास्ट में अगर ताब रहता है तो वो mujakkar कहलाता है, तो किताब में भी क्या है, लास्ट में ताब है, तो क्या ये mujakkar है? नहीं, किताब जो है ना वो muwannas हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद से गंगा, गंगा में भी लास्ट में क्या है, अलिफ है, तो ये भी क्या है, muwannas है, जबकि mujakkar होना चाहिए। बांकपन, लास्ट में अगर पन रहता है बचपन में तो वो क्या हो जाता है, mujakkar, लेकिन यहाँ पर बांकपन में लास्ट में पन है, फिर भी ये क्या है, muwannas है, ठीक। और ये सब तो बता ही दी। तो ये थे कुछ आप बोल सकते हैं अपवाद। केमिस्ट्री में आप लोग अपवाद पढ़े होंगे ना, वही बात है यहाँ पर भी। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया कि mujakkar को पहचानने का ट्रिक क्या है। लास्ट में अलिफ दान बान मान ताब वा सार जार वा वाव और पापन या फिर सितारों महीनों शहरों और दरियाओं के नाम को क्या बोल देंगे, mujakkar कह देंगे, ठीक। अब बात कर लेते हैं muwannas की कि हम लोग कैसे पहचानेंगे कि कोई भी शब्द muwannas है। तो देखिए किसी भी अगर शब्द, किसी भी लफ्ज़ के लास्ट में अगर छोटी ये रहती है तो उसको बोल देंगे muwannas, जैसे कि गाड़ी, रोटी, ठीक। लेकिन गाड़ी में लास्ट में क्या है, छोटी ये है, रोटी में भी लास्ट में क्या है, छोटी है, तो इसको तो आप लोग क्या बोल दिए, muwannas. लेकिन कुछ ऐसे भी शब्द हैं जिसके लास्ट में छोटी ये रहती है, जैसे कि रावी नदी में क्या है, लास्ट में छोटी ये है, मोती में क्या है, लास्ट में छोटी है, लेकिन फिर भी ये muwannas ना होकर mujakkar है। तो ये भी जो ट्रिक है ना आपका 95% क्या है, कारगर है, लेकिन 5% फेल है। कहीं कहीं ये ट्रिक फेल कर जाता है, लेकिन हाँ पंचानवे परसेंट तो काम करता है ना, तो इस ट्रिक का आप लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में छोटी ये रहेगी उसको हम लोग क्या बोल देंगे, उसको muwannas कह देंगे। लेकिन कुछ अपवाद होते हैं, ठीक है, जैसे कि रावी, मोती, ये क्या है, mujakkar है, ना कि muwannas. और उसके बाद से और एक और एग्जांपल ले लीजिए, कुर्सी। कुर्सी में भी लास्ट में क्या है, छोटी ये है, तो इसको क्या बोल देंगे, muwannas. उसके बाद से जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में अगर टे रहेगा, टे जैसे कि सजावट, तो उसको क्या बोल देंगे, muwannas. अगर लास्ट में हट रहेगा, जैसे कि घबराहट, ठीक है, तो उसको भी आप लोग muwannas बोलेंगे। लास्ट में अगर ते रहेगा, मेहनत, ठीक है, तो भी आप क्या बोल देंगे, उसको muwannas ही बोल देंगे, ठीक है। और आगे है लास्ट में अगर काफ रहेगा, अगर लास्ट में काफ रहता है तो आप उसको क्या बोलेंगे, muwannas ही कहेंगे। जैसे कि बैठक में लास्ट में काफ है, लास्ट में अगर रे रहेगा किसी भी लफ्ज़ के लास्ट में अगर रे, तो उसको आप muwannas बोलेंगे, जैसे कि पुकार, ठीक, ये क्या हो जाएगा, muwannas. और देखिए यहाँ पर भी इसका अपवाद है, मज़ार में भी लास्ट में क्या है, रे है, लेकिन फिर भी ये muwannas ना होकर क्या है, ये mujakkar है, ठीक। उसके बाद से शरबत, शरबत में क्या है, लास्ट में क्या है, लास्ट में त है और यानी कि ते है, लास्ट में अगर ते रहता है तो उसको क्या बोलते हैं, muwannas. मेहनत में लास्ट में ते है तो इसको muwannas बोलती है, लेकिन शरबत में भी तो लास्ट में ते है तो शरबत को भी क्या होना चाहिए, muwannas होना चाहिए, लेकिन शरबत क्या है, mujakkar है, याद रखिएगा, ठीक है। और छोटे छोटे जानवरों का नाम आप बोल सकते हैं muwannas है, जैसे कि गौरैया, मैना, चील, कोयल, ये सब क्या है, ये सब muwannas कहलाएगा, ठीक है। तो I think आप लोग को ये ट्रिक समझ में आया होगा। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। अब मान लीजिए आप लोग को बताना है कि कलम क्या है, कलम mujakkar है कि muwannas है, तो आप लोग क्या बताएंगे। कलम में तो लास्ट में मीम है, इसमें लास्ट में अलिफ नहीं है, ना तो रे है, ना तो बे है, ना तो तब है, ना तो हट है, ना तो छोटी ये है, इसमें तो लास्ट में मीम है। तो बताइए कलम क्या होगा, mujakkar कहलाएगा कि muwannas. तो देखिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है कि कलम क्या है। कलम जो है ना वो mujakkar भी है और muwannas भी है। ध्यान से सुनिए कैसे। हिंदी लैंग्वेज में कलम को muwannas यानी कि स्त्रीलिंग कहा जाता है कि ये मेरी कलम है, मुझे वापस करो, ये हिंदी लैंग्वेज में। लेकिन बात करें उर्दू की तो उर्दू भाषा में, उर्दू लैंग्वेज में कलम जो है ना वो एक mujakkar है, ये मेरा कलम है, मुझे वापस करो। तो उर्दू लैंग्वेज में कलम mujakkar यानी कि पुल्लिंग, और हिंदी लैंग्वेज में, हिंदी भाषा में कलम क्या हो जाएगा, muwannas यानी कि स्त्रीलिंग, याद रखिएगा, ठीक। तो अगर हिंदी में क्वेश्चन पूछे, अगर हिंदी का आप लोग का एग्ज़ाम होता है तो हिंदी में पूछे कि कलम क्या है तो आप लोग muwannas लगा कर आइएगा, यानी कि क्या, स्त्रीलिंग। और अगर उर्दू का पेपर हो रहा है आप लोगों का तो आप लोग कलम को क्या लगा कर आइए। अगर क्वेश्चन पूछे कि कलम क्या है, mujakkar है कि muwannas, तो कलम को आप लोग क्या बता कर आएंगे उर्दू लैंग्वेज में, तो mujakkar, ठीक है। तो चलिए मैं कुछ mujakkar और muwannas लफ्ज़ों को लिख दी हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं। ये है mujakkar और ये है muwannas. चलिए देखते हैं। नाम, नाम क्या है, mujakkar है। हम लोग ऐसा पूछते हैं ना कि तुम्हारा नाम क्या है, ऐसे तो थोड़ा पूछते हैं कि तुम्हारी नाम क्या है, तुम्हारा नाम क्या है, इसका मतलब नाम क्या है, mujakkar है। दही, दही खट्टा है होता है ना, तो अब आप लोग कभी ऐसा सोचे ना दही खट्टी है, ऐसे थोड़ा ना होता है, दही खट्टा है, ठीक। तो दही क्या है, mujakkar. वक्त, ठीक है, मेरे जाने का वक्त हो गया है, तो वक्त क्या हो गया, mujakkar. गीत, ठीक है, तुम्हारा गीत मुझे बहुत पसंद आया, तो गीत क्या हो गया, mujakkar. हिस्सा mujakkar, चिराग mujakkar, दफ्तर, रिवाज, रूप, काजल, ये सब क्या है, mujakkar ही है। कान भी mujakkar, मज़ार, नसीब, मेरे नसीब में तो यही लिखा था, तो मेरे नसीब में तो यही लिखा था, लिखा था यानी कि नसीब क्या है, mujakkar. अगर इस तरह रहता है कि मेरे नसीब में यही लिखी थी, इस तरह आप लोग कभी सुने हैं, नहीं सुने हैं, लिखी थी तो वो muwannas हो जाता, तो मेरे नसीब में यही लिखा था यानी कि mujakkar. हौसला, ठीक है, आपकी बात सुनकर मुझे हौसला मिला, तो हौसला क्या है, mujakkar. मोती चमकीला होता है ना, तो चमकीली होती है, मोती चमकीला होता है, तो मोती क्या हो गया, mujakkar यानी कि पुल्लिंग। इंसाफ हो गया, इलाज हो गया, कलम हो गया, कलम क्या है, mujakkar. पानी mujakkar, पानी में लास्ट में क्या है, छोटी ये है, इसको क्या होना चाहिए, muwannas होना चाहिए, लेकिन पानी क्या हो गया है, mujakkar। फ़ैसला, मजमून, ये सब mujakkar ही है। रोज़ा, सैलाब, खलवत, दिमाग, नक़ाब, रुखसार, जहाज़, कुफ्र, अजाब, आशियाना, ये सब क्या है, mujakkar है, ठीक। आशियाना का मतलब होता है घर, ठीक। तो अब बात कर लेते हैं muwannas की। तो muwannas में आ जाइए किताब, ये मेरी किताब है, मुझे वापस करो। तो किताब क्या हो गया उर्दू लैंग्वेज में, और हिंदी लैंग्वेज में भी किताब muwannas ही होता है, ठीक है। तो किताब क्या हो गया आप लोगों का, muwannas। उसके बाद से अजान muwannas है, तराजू, जागीर, रौनक, तस्वीर, रूह, अक़ल, ठीक है। और उसके बाद से शबनम, ख्वाहिश, ये सब क्या है, muwannas है। मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं प्रधानमंत्री बन जाऊँ, <laughs> ठीक है। तो ख्वाहिश क्या है, muwannas है, ठीक है। और आ, ये है ख़बर, ठीक है, मुझे ये खबर मिली है, तो खबर मिली है ना कि खबर मिला है, खबर मिली है, तो muwannas हो जाएगा। आदत, ठीक है, तुम्हारी आदत ही यही है, ठीक। तो तुम्हारी, ऐसे तो ना होता है तुम्हारा, नहीं, तुम्हारी आदत यही है, यानी कि आदत क्या है, muwannas। दौलत, तलवार, धूप, जंजीर, सालगिरह, सालगिरह भी muwannas ही है, याद रखिएगा। दोपहर, दीमक, झलक, ये सब क्या है, muwannas। शराब, इमारत, प्यास, मिठास, इज्जत, हवा, महक, मस्जिद, और उसके बाद से तरह, भीड़, तनख्वाह, ये सब क्या है, muwannas है। इज्जत भी muwannas। हवा भी क्या है, हवा में लास्ट में अलिफ है, तो ये mujakkar होना चाहिए, लेकिन हवा क्या हो गया है, muwannas हो गया है, यानी कि वो आप लोगों का ट्रिक यहाँ पर फेल हो गया, ठीक। कभी कभी ऐसा होता है। तो ये हो गया आप लोगों का हवा muwannas। उसके बाद से भीड़, भीड़ लगी हुई है ना कि लगा हुआ है, तो भीड़ क्या हो गया, muwannas। तो ये हो गया कुछ इंपॉर्टेंट लफ्ज़ जिसका मैं mujakkar और muwannas बता दी। I think आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चारों तरफ शेयर कर दें, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।